और अब खबरें विस्तार से। राजधानी जयपुर की आमेर विधानसभा क्षेत्र से विधायक सतीश पूनिया को राजस्थान बीजेपी की बागडोर सौंपी गई है। पूनिया को राजस्थान बीजेपी का नया अध्यक्ष बनाया गया है। पूनिया पूर्व में बीजेपी युवा मोर्चा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। पूनिया लंबे समय से संगठन में सक्रिय है। वे संगठन में कई अहम पदों की जिम्मेदारी निभा चुके हैं। पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह की ओर से उनका नियुक्ति जारी किया गया। मूलतः चूरू जिले के निवासी सतीश पूनिया छात्रकाल से ही अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़े रहे। उसके बाद वो बीजेपी में सक्रिय राजनीति में जुड़े। वह संगठन में कई अहम जिम्मेदारियां निभा चुके हैं। पूनिया लंबे समय तक संगठन में महामंत्री रहे तो वहीं इस बार जयपुर की आमेर विधानसभा से विधायक भी चुने गए। पूनिया को केंद्रीय नेताओं से बेहतर तालमेल के लिए जाना जाता है। वो संघ परिवार के नेताओं के चहेतों में भी शुमार है। राजस्थान प्रदेशाध्यक्ष का पद इसी वर्ष दो चौबीस जून को मदनलाल सैनी के निधन के कारण खाली हुआ था। पूनिया को अध्यक्ष बनाने में राष्ट्रीय सह संगठन महामंत्री वी सतीश की अहम भूमिका रही। वहीं प्रदेश बीजेपी में अध्यक्ष का पद गत ढाई माह से खाली था। उसके बाद नए अध्यक्ष को लेकर पार्टी में लगातार मंथन चल रहा था। पूनिया चार बार पार्टी के प्रदेश महामंत्री रह चुके हैं। वे लो प्रोफाइल जाट नेता माने जाते हैं। प्रदेश में जल्द ही नगर निकाय और पंचायत चुनाव होने हैं। इसके साथ ही दो विधानसभा क्षेत्रों के उपचुनाव होने भी है। इसके सबके मद्देनजर माना जा रहा है कि जल्द ही प्रदेशाध्यक्ष की नियुक्ति हो सकती है। पूनिया लंबे समय से प्रदेशाध्यक्ष की दौड़ में शामिल थे।